Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Central Bank of India की न्यू रिक्रूटमेंट Notification के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में और आप इसमें कैसे आवेदन कर सकते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो ये Notification है Central Bank of India में, ये फ्रेंड्स आपके जारी की गई है एंगेजमेंट ऑफ अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो आपकी 3 अप्रैल 2023 आपकी यहाँ पर रहेगी। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये Notification है या इसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो आपको पता होना चाहिए। इसके लिए आप Central Bank of India की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं या फ्रेंड्स डायरेक्ट लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर, जहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर पाएंगे। बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ये इसका ऑफिशियल Notification है Central Bank of India, जिसमें फ्रेंड्स आपसे यहाँ पर रिक्रूटमेंट एंड प्रमोशन डिवीजन के अंदर एंगेजमेंट ऑफ अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए ऑनलाइन आवेदन आपके यहाँ पर जारी किए गए हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट जानकारी दी गई है, जिसमें सबसे पहले है टेंटेटिव वैकेंसीज। तो यहाँ पर जो टोटल वैकेंसीज है वो आपकी 5000 प्लस सीट्स आपकी रहेंगी। ओपनिंग डेट जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की वो 20 मार्च 2023 है। लास्ट डेट है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने की वो 3 अप्रैल 2023 आपकी रहेगी। डेट ऑफ ऑनलाइन एग्जाम जो है फ्रेंड्स वो आपका अप्रैल सेकेंड वीक में आपका यहाँ पर कंडक्ट किया जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर कहा गया है जो वैकेंसीज हैं आपके अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए, इसमें सेलेक्टेड कैंडिडेट को फ्रेंड्स जो एंगेज ब्रांच या ऑफिस है रेस्पेक्टिव डिस्ट्रिक्ट में, उनमें फ्रेंड्स आपके यहाँ पर पोस्टिंग की जाएगी। अप्रेंटिसशिप फ्रेंड्स एक परमानेंट जॉब नहीं होती है, ये आपकी ओनली एक ट्रेनिंग होती है। तो ये चीज़ आपको ध्यान होनी चाहिए अप्लाई करने से पहले। अब बात करते हैं डिटेल ऑफ वैकेंसीज की। तो यहाँ पर देखिए डिटेल ऑफ वैकेंसीज के अंदर आपको फ्रेंड्स यहाँ पर लोकेशन आपको देखने को मिल जाएगा, जिसमें सबसे पहले आपको दिया गया है स्टेट। अब उस स्टेट के अंदर फ्रेंड्स आपके रहेंगे रीजन जो आपको यहाँ देखने को मिल जाते हैं, और रीजन में S C, S T, O B C, E W S, general में आपके कितनी कितनी वैकेंसीज है और पी एच कैंडिडेट के लिए कितनी वैकेंसीज है वो जानकारी आपको दी गई है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए जो भी लोकेशन आपको दी गई है आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। ऑल इंडिया आपको स्टेट यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, तो जो भी स्टेट यहाँ पर अवेलेबल है उन स्टेट के अंदर आपको यहाँ पर पोस्टिंग की जाएगी, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नीचे आप आते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको वैकेंसीज दी गई है टोटल, जिसमें टोटल आपकी 5000 वैकेंसीज आपकी यहाँ पर रहती हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपके रीजन है, जैसे आपको यहाँ पर ये रीजन दिए गए हैं, अब आपको पता नहीं है आपका जो डिस्ट्रिक्ट है आप यहाँ से अप्लाई करना चाहते हैं उस डिस्ट्रिक्ट में कौन-कौन से आपके रीजन में डिस्ट्रिक्ट आते हैं, तो वो उसके लिए आपको एनेक्सर चेक करना होगा जो कि इसी Notification में आपको देखने को मिल जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ वैकेंसीज जो हैं वो फ्रेंड्स टेंटेटिव है, वो कम या ज़्यादा की जा सकती हैं। रिजर्व कैटेगरी फ्रेंड्स अप्लाई कर सकती हैं जनरल कैंडिडेट के लिए, पर general category friends reserve candidate के लिए अप्लाई नहीं कर सकती।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको मेडिकली फिट होना ज़रूरी रहेगा, उसके बाद ही आपको फ्रेंड्स जो है पोस्टिंग की जाएगी। बात करते हैं अब इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो यहाँ पर देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपका जो है 31 मार्च 2023 को काउंट किया जाएगा, तो ऑल इंडिया कैंडिडेट एप्लीकेबल हैं अप्लाई करने के लिए। बात करें यहाँ पर कट ऑफ डेट की, तो फ्रेंड्स देखिए जो 31 मार्च 2023 है उस दिन आपका जो एज क्राइटेरिया है वो मिनिमम 20 साल, मैक्सिमम 28 साल आपका रहेगा। और अगर आप S C, S T, O B C, P H candidate हैं तो आपको अपर एज में छूट मिल जाती है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास किसी भी डिसिप्लिन में है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। कोई भी डिग्री होल्डर आप हैं, आप आवेदन कर पाएंगे, पर जो भी क्वालिफिकेशन है वो आपकी 31 मार्च 2023 तक कंप्लीट हो जानी चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स आपका फ्रेंड्स फिजिकली या मेडिकली फिट होना आपका ज़रूरी रहता है। रजिस्ट्रेशन फ्रेंड्स कैसे कर सकते हैं, तो आपको friends apprenticeship India dot gov dot in की वेबसाइट पर जाना है और अपने रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट करना है। आपका जो प्रोफाइल है वो कंप्लीट 100% होना चाहिए, तो ही आपका फ्रेंड्स जो फॉर्म है वो सबमिट होगा। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको रजिस्टर सबसे पहले अप्रेंटिसशिप की वेबसाइट पर करना है। कैसे रजिस्टर कर सकते हैं, तो आप यूट्यूब पर जाकर चेक कर सकते हैं, या फ्रेंड्स आप Jobrasta डॉट कॉम पर आएंगे तो आपको स्क्रॉल करते हुए जब नीचे आप आते हैं तो यहाँ पर देखिए अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन प्रोसेस का एक वीडियो मैंने आपको यहाँ प्रोवाइड किया हुआ है 2023 का, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज आपको दी गई हैं, इसके बाद ट्रेनिंग आवर्स आपको दिया गया है, इसके अलावा कोई अदर कंडीशन जो भी आपकी हैं वो आपको दी गई हैं। आपको यहाँ पर देखिए जो प्रेफरेंस है वो 3 डिस्ट्रिक्ट की आपको यहाँ पर देनी होगी। इसके बाद आपका जो है फर्स्ट प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग या सेकंड प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग मेरिट बनेगी, उसके अकॉर्डिंग आपको डिस्ट्रिक्ट जो है प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपसे देखिए यहाँ पर कहा गया है अप्रेंटिसशिप में आपको कोई राइट नहीं है क्लेम करने का, एम्प्लॉयमेंट करने का इन बैंक में, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। तो फ्रेंड्स अप्रेंटिसशिप ओनली एक ट्रेनिंग आपकी होती है। सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, तो सिलेक्शन प्रोसेस में फ्रेंड्स आपसे कहा गया है कि जो एंगेजमेंट होगा कैंडिडेट का जो कि अप्लाई करेंगे अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए, उनको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको फ्रेंड्स फीस पे करनी होगी और फीस पे करने के बाद ही फ्रेंड्स आप सिलेक्शन प्रोसेस में पार्ट ले सकते हैं। सबसे पहले है ऑनलाइन रिटन टेस्ट जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा। ऑनलाइन रिटन एग्जाम जो कि फ्रेंड्स 5 पार्ट में है, जिसमें आपका पहला है quantitative, general English and reasoning aptitude and computer knowledge. Second है आपका बेसिक रिटेल लाइबिलिटी प्रोडक्ट्स, तीसरा है आपका बेसिक रिटेल असेट्स प्रोडक्ट्स, चौथा है बेसिक इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट्स और पांचवा है बेसिक इंश्योरेंस प्रोडक्ट। इससे रिलेटेड आपके क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। ड्यूरेशन जो है एग्जाम की वो फ्रेंड्स आपको कॉल लेटर में ही बताई जाएगी। और candidate friends 4 time of vacancies friends उनको बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए। इसके बाद मेरिट लिस्ट जो है फ्रेंड्स डिस्ट्रिक्ट वाइज और कैटेगरी वाइज बनेगी। इसमें फ्रेंड्स आपका यहाँ पर लोकल लैंग्वेज प्रूफ भी आपको देना होगा। तो फ्रेंड्स आप जिस भी स्टेट से या जिस भी डिस्ट्रिक्ट से रीजन से अप्लाई करते हैं वहाँ की लोकल लैंग्वेज का जो प्रोफेंसी का जो टेस्ट है वो आपको देना होगा। अगर आपने यहाँ पर 8वीं में, 10वीं में, 12वीं में या ग्रेजुएशन लेवल में लोकल लैंग्वेज अगर आपने पढ़ी है तो फिर उस कंडीशन में आपको ये ज़रूरत नहीं होगी।
इसके बाद देखिए फ्रेंड्स जो रिजर्वेशन है वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर मिल जाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग। इसके बाद फ्रेंड्स कॉन्टैक्ट जो है आपके अप्रेंटिसशिप का, उसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर कहा गया है कि जो बैंक है वो आपसे फ्रेंड्स एक अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो आपसे फिलअप कराया जाएगा। उस दौरान आपको ट्रेनिंग की जाएगी और ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद आपको अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट मिल जाएगा। इसमें जो एंगेजमेंट है वो आपके एक साल की रहेगी। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे देखिए स्टीपेंड आपको दिया गया है। अगर आपका जो एरिया है रूरल या सेमी अर्बन ब्रांच में है तो आपको स्टीपेंड मिलेगा दस हज़ार, अर्बन ब्रांच में है तो बारह हज़ार, मेट्रो ब्रांच में है तो पंद्रह हज़ार स्टीपेंड आपको मिलेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नीचे आपसे ट्रेनिंग कंडीशंस के बारे में और उसके अकॉर्डिंग आपको कुछ जानकारी यहाँ पर दी गई है जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। कितनी कितनी छूट आपको यहाँ पर मिलती है अपर एज में उसकी जानकारी दी गई है और जनरल आपको गाइडलाइंस भी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो जानकारी है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। मैंने शॉर्ट में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपको मैंने यहाँ पर बता दिए हैं। इसके बाद है एप्लीकेशन या एग्जाम फीस। तो एप्लीकेशन, एग्जाम फी या इंटीमेशन फीस जो भी एलिजिबल कैंडिडेट होंगे उनसे फ्रेंड्स डिमांड की जाएगी कि आपको अगर एग्जाम देना है तो आपको ये फीस पे करनी होगी, जिसमें फ्रेंड्स पीएच के लिए चार सौ रुपये, S C S T women candidate के लिए छः सौ रुपये और बाकी अदर कैंडिडेट के लिए आठ सौ रुपये फीस आपकी यहाँ पर रहती है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आप और भी कोई जनरल कंडीशन या फिर इंस्ट्रक्शंस को रीड आउट करना चाहते हैं तो वो आप चेक कर सकते हैं। फॉर्म यहाँ पर आप 19 मार्च 2023 से 3 अप्रैल 2023 तक अप्लाई करेंगे इस लिंक से। अप्रेंटिसशिप इंडिया पर आपको फ्रेंड्स आपका जो प्रोफाइल है वो क्रिएट करना है, लॉगिन करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आपको अप्लाई करना है। इसके बाद आपसे कहा गया है ऑल एप्लीकेंट जो सक्सेसफुल अप्लाई करेंगे अप्रेंटिसशिप के लिए उनको एक ईमेल कम्युनिकेशन भी फ्रेंड्स यहाँ पर मिलेगा, जिसमें फ्रेंड्स आपकी कंटेनिंग बैंक डिटेल्स होंगी पेमेंट ऑफ एग्जाम फीस के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आपसे कहा गया है जो कि एग्जाम में अपेयर होने के लिए आपको क्या क्या चाहिए, इंटरव्यू के लिए आपको क्या क्या चाहिए, वो जानकारी आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद एनेक्सर आपको दिया गया है कि किस रीजन में कितने डिस्ट्रिक्ट आते हैं, वो जानकारी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। ये एनेक्सर देखिए आपको देखने को मिल जाता है, तो आप इसे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं। बाकी की जानकारी आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Last thanks for watching.